आज हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो नीट के पेपर लीक की घटना हमारे सामने है, जिससे लाखों करोड़ों छात्र प्रभावित हैं। आप लोग सब सोशल media के माध्यम से और तमाम हम लोगों में भी न्यूज़ कटिंग के माध्यम से जो छात्रों ने हमसे संपर्क भी करा, कुछ आप गंभीर वीडियोस भी देख रहे होंगे कि बच्चों ने सुसाइड केसेस तक सामने आ गए कई दिनों की इस घटना के सामने, और सरकार ने चुप्पी साधी हुई है इस घटना पर। और ख़ास तौर पर जो एनटीए है, एनटीए बार बार शक के घेरे में आती है कि जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है या तो उसकी पेपर लीक की घटना सामने आ जाती है या फिर किस तरीके से जो नीट के इस बार आंकड़े आप लोगों के सामने आए हैं कि जो स्कोर संभव नहीं था वो भी छात्रों का स्कोर आप लोगों के सामने आया है। तो इन सब चीज़ों को लेकर हमारी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है। तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि बार बार एनटीए शक के घेरे में है, उसके बावजूद आप देखेंगे किस तरीके से शिक्षा का जो सरकार निजीकरण करती है उसके आ, आज आपके सामने ये सामने उदाहरण नज़र आ रहे हैं कि उसी के कारण ये बार बार जो एग्ज़ाम्स कंडक्ट होते हैं उनमें धांधली पाई जाती है। और जब ये नीट का एग्ज़ाम हुआ था उस समय भी कुछ खबरें सामने आई थी कि सरकार ने गिरफ्तारियां भी करी हैं, बिहार में भी गिरफ्तारियां हुई थी कि पेपर लीक की घटना भी इसके सामने आ रही थी। सरकार चुप थी, एनटीए चुप थी, चेयरमैन का कोई बयान नहीं आया इसमें एनटीए का। और आज जब ये रिजल्ट आना था दस दिन बाद, तो दस दिन पहले ऐसी क्या जल्दबाजी थी कि दस दिन पहले ये जो परिणाम थे उनको निकालने की जल्दबाजी थी। दूसरा, कभी भी अगर नीट का कोई रिजल्ट आता है तो एक दिन पहले छात्रों को या पेरेंट्स को मैसेज के माध्यम से या media के माध्यम से ये निकाला जाता है कि नीट का रिजल्ट आ रहा है। लेकिन ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब रिजल्ट निकला तो ना तो उन बच्चों को पता था कि रिजल्ट आ रहा है और ना ही उन पेरेंट्स को पता था, ना आम किसी इंसान को पता था कि रिजल्ट निकल रहा है। तो ऐसी क्या जल्दबाजी थी कि ये रिजल्ट इतनी जल्दी निकालना पड़ा। तो कहीं ना कहीं जो आंकड़े भी हैं वो भी शक के घेरे में हैं।